जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि टैन शांग होस्टल सेवन का बिग बॉस बन गया था लेकिन तभी वहाँ एक लड़की और आती है और परंपरा के अनुसार अब टैन शांग उससे लड़ने लगता है उस लड़के की स्पिरिट सोल रैपिट की है और वो लड़की बहुत जादा शक्तिशाली है उन दोनों की फाइट में दोनों एक दूसरे पर भारी बढ़ते हैं और फिर लास्ट में लड़की टैन शांग को हरा देती है और अब होस्टल सेवन का बिग बॉस उस लड़की को बना दिया जाता है इस लड़की का नाम जीवू है यहाँ पर कोईध होस्टल है क्योंकि यहाँ सब सिर्फ बच्चे हैं इसलिए गल्स और बॉइस अलग लग होस्टल में नहीं रहते अब सब फिर एक दूसरे की सोल पार पूछते हैं और जब टैंड शैंग उन्हें अपनी सोल पार फुल बताता है तो सब बच्चे बहुत चौक जाते हैं अब वहाँ फिर टीचर आते हैं और टैंड शैंग को उसका ब्लैंकिट देते हैं अब टीचर उसे सिर्फ एक ब्लैंकिट दे कर गया था और जीवू के पास कोई ब्लैंकिट था ही नहीं इसलिए वो टैंड शैंग से अपने और उसके दोनों के बेट्स को मिला कर एक करने को कहती है तांकि वो दोनों एक ही बेट पर सो सके अब सब बच्चे बहुत चौक जाते हैं और टैंड शैंग से जलने लगते हैं टैंड शैंग भी घपराते हुए उससे कहता है कि भला एक लड़का लड़की एक साथ एक बेट पर कैसे सो सकते हैं जिस पर जीवू कहती है कि जब मुझे लड़की होकर कोई दिक्कत नहीं तो तुम्हें लड़के होकर क्या परिशानी है अब फिर वो बेट्स को अटाच करता है और दोनों सो जाते हैं अब अगले दिन वो सभी बच्चे मेस के अंदर खाना खाने जाते हैं जीवू को उपर फ्लोर पर खाना खाने का मन था लेकिन वहाँ उसे ये पता चलता है कि उपर वाला फ्लोर अमीरों के लिए है और गरीबों के लिए उपर जाना मना है अब ये सुनकर सभी को बहुत बुरा लगता है क्यूंकि उपर बैठे अमीर लोग उन्हें चिडा भी रहे होते हैं हॉस्टल सेवन के सभी बच्चे अब नीचे के फ्लोर पर ही खाना खाने के लिए बैठने लगते हैं लेकिन तभी वहां ग्रांड मास्टर आते हैं ग्रांड मास्टर वही है जिसे टैंग शैंग ने अपना टीचर बनाया था ग्रांड मास्टर टैंग शैंग के पास आकर उसे अपने साथ ऊपर खाना खाने को कहते हैं क्योंकि उनको टैंग शैंग से कुछ बाते करनी थी लेकिन टैंड शैंग को फिलाल अपने दोस्तों के साथ रहकर ही खाना खाना बहतर प्रतीत होता है और वो उनसे खाना खाने के बाद मिलने को कहता है अब टैंड शैंग अपने दोस्तों के पास जाता है जहाँ जब उसके दोस्तों को ये पता चलता है कि टैंड शैंग के टीचर ये है तो उन्हें बहुत अजीब लगता है क्योंकि सबको ये बात पता थी कि Grand Master Rank 29 पर पहुँचे हुए हैं लेकिन उससे आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं जिस वज़े से उनका कभी कबार मजाग सा भी बनाया जाता है और जब टैंड शैंग के दोस्त टैंड शैंग के सामने ही Grand Master का मजाग सा उड़ाने की कोशिश करते हैं तो टैंड शैंग गुस्से में आकर उन्हें धमकी देता है कि अगर तुमने मेरे टीचर के बारे में एक और बार मजाग उड़ाया तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा अब वो फिर सीधे Grand Master से मिलने जाता है और अब Grand Master उससे उसकी दूसरी Spirit Soul को दिखाने को कहते हैं वो उन्हें अपनी दूसरी Spirit Soul दिखाता है जो असल में एक हैमर की थी Grand Master ये देखकर बहुत इंप्रेस होते हैं और जब उन्हें ये पता चलता है कि उसके पापा एक लोहार है तो उन्हें थोड़ा अजीब लगता है कि आखे लोहार के बेटे के पास इतना टालेंट कैसे लेकिन वो इसको एक अच्छा मैच ही कहते हैं क्योंकि लोहार के पास हतोड़े की Spirit Soul से अच्छा कॉंबिनेशन नहीं हो सकता था अब वो फिर टैंड शैंग को हैमर वाली Spirit Soul में Spirit Ring को आड़ करने की मना करते हैं और जैसे ही वो Grand Master से ये बात सुनता है तो वो बहुत चौंक चाता है क्योंकि उसके पापा ने भी उसे मना किया था कि उसे कभी भी हैमर Spirit Soul में Spirit Ring आड़ नहीं करनी अब वो इसका रीजन Grand Master से पूछता है जिस पर Grand Master उसे सिर्फ इतना कहते हैं कि सही समय आने पर तुम्हें अपने आप पता चल जाएगा अब Grand Master टैंग शैंग को अपने अंडर में रखकर उसकी ट्रेनिंग को करवाना चाहते थे और उसके Spirit Master बनना चाहते थे लेकिन Spirit Master बनने के लिए उसे अपनी Rank बढ़ानी होगी अभी उसकी Rank 10 है और Rank 11 पर पहुँचने के लिए उसे Spirit Ring की जरूरत होगी और Spirit Ring उसे सिर्फ 20 को मार कर ही मिल सकती है जिस वज़े से वो अब एक खास तरह के जंगल में जाने का डिसाइड करते हैं ताकि उस खास तरह के जंगल में जाकर उन्हें शिकार करने के लिए बीस मिल सके वो उसे फिर उसकी Spirit Soul जो की एक Blue Silver Grass की है उसके बारे में उसे कई सारी नौलेज देते हैं और वो नौलेज हम आपको आगे आने वाली वीडियोस में स्टोरी के साथ बताएंगे अब फिर टैंग शैंग अपने होस्टल में सोने के लिए जाने लगता है क्योंकि कल उसे जल्दी उठकर Grand Master के साथ जाना था लेकिन होस्टल में जाते वक्त उसे रास्ते में जीवू दिखती है असल में जीवू समझ जाती है कि पिछले दिन टैंग शैंग मन से उससे हारा था और उसने अपनी पूरी एबिलिटीज नहीं दिखाई थी इसलिए अब जीवू उसे रास्ते में रोकर फाइट करना चाहती थी अब वो दोनों फाइट करते हैं और फाइट करते वक्त दोनों के बी जाती है अब फिर अगले दिन टैंग शैंग ग्राइट मास्टर के साथ गाड़ी में बैट कर जंगल में जाने लगता है और रास्ते में वो उसे कई तरह के बीस के बारे में नौलिज देता है वो फिर उसे एक खास तरह की बेल्ट देता है और उस बेल्ट के अंदर वो ज पूरे शहर के अंदर था, जिस वज़े से Grand Master और Tang Chang को जंगल के अंदर जाने की पमिशन दे दी जाती है, अब वो दोनों जंगल के अंदर जाते हैं, जंगल के अंदर कई खतरनाक बीस्ट मौजूद थे, और उन बीस्ट से इन दोनों को भी खत्रा हो सकता था, इसलिए ये द उनों अब कदम फूख फूख कर आगे बढ़ते हैं, अब फिर Grand Master उसे अपनी Spirit Soul दिखाता है, जो कि असल में एक बीस टाइप की Spirit Soul है, उनकी Spirit Soul बहुत जादा खास और एक तरह की वेरियंट थी, लेकिन अब Tang Chang को थोड़ा सा अजीब लगता है, क्योंकि उनके Spirit Soul तो इतनी भी हार्ट ट्रेन कर ले, वो कभी भी अपनी rank को आगे नहीं बढ़ा पाएगा, और इसलिए ही Grand Master ने अब rank बढ़ाने को छोड़, ranks के बारे में पढ़ना शुरू कर दिया था, और अब बहुत सारी knowledge एकटा कर ली थी, अब फिर उसे अपनी Beast Spirit Soul के बारे में बताता है, कि य इस वज़े से वो उसको वहीं छोड़ आगे बढ़ जाते हैं, वहाँ उन्हें अब एक पेड़ दिखता है, जिसको टैंक शैंग एब्जॉब करके Blue Silver Grass की Spirit Ring बढ़ा सकता था, लेकिन उस पेड़ की उमर बहुत कम थी, जिस वज़े से वो उनके लिए suitable नहीं है, और अब व मूली खिलाते हैं, असल में इस बीस्ट की स्पेशल पावर फार्ट मारना था, और ये मूली खाने से ही पॉसिबल हो सकता था, ये बार टैंक शैंग को बहुत शौक करती है, अब वो बात कर ही रहे होते हैं, कि तब ही वहाँ एक बहुत बड़ा स्नेक के शेप वाला बीस् करते हैं, लेकिन वो बीस्ट उनको पकड़ने के लिए उनके पीछे दौरता है, और उनको मारने ही वाला होता है कि तभी ग्रैंग मास्टर की स्पिरिट सोल उस पर हमला कर देती है, लेकिन वो बीस्ट उससे भी बच जाता है, ग्रैंग मास्टर और टैंक शैंग अपने अ वो बीस्ट वही तड़ब तड़ब कर जमीन पर गिर जाता है अब फिर Grand Master भी उसको देख लेते हैं और Tank Shank को डर लगता है कि कहीं इन्होंने मुझे देख तो नहीं लिया वो सबसे अपने hidden weapons को चुपाना चाहता था अब Grand Master उसके पास आते हैं और उनको खुशामती से उसका hidden weapon नहीं दिखता और Grand Master को यही लगता है कि Tank Shank का चाकु तुक्के से इसके मुझे पर जा लगा है और ये बीस्ट तुक्के से मर गया है अब Grand Master बहुत खुश होते हैं क्योंकि अब इस बीस्ट की energy खीच कर वो Tank Shank को spirit ring दिला सकते हैं अब Grand Master की ये बात सुनकर कि उसको इस बीस्ट में से energy खीचनी है वो डर जाता है क्योंकि उसे ये लग रहा था कि Snake की energy से उसके spirit soul जो की blue silver grass है वो तभा हो जाएगी लेकिन Grand Master उसे समझाते हैं कि ऐसा कुछ नहीं होगा बलकि इसको खीच कर तुम्हारी spirit soul और जादा मजबूत हो जाएगी अब Tank Shank ऐसा ही करता है और Grand Master के बताय अनुसार वो उसकी energy को absorb करके meditate करने लगता है वो अपनी spirit soul के अंदर पहुँच जाता है और उसे अब spirit ring हासिल होने लगती है और इस process में सुभा हो जाती है और जब उसकी आँख खुलती है तो वो अपने पास अपने teacher को बेहोश पाता है उनको चेक करने पर उसे उसके शरीर पर कल वाले beast के जहर का निशान मिलता है जिस वज़े से उनके शरीर में जहर फैल गया होता है और अब वो बेहोश हो गए होते हैं अब अगर उनके शरीर से जहर नहीं निकाला गया तो वो मर सकते थे इसलिए वो तुरंत लुहार की टेकनीक का यूज करते हुए चाकू को गरम करता है और उसका यूज करके जहर निकालने लगता है वो फिर अपनी सोल पार का यूज करता है और जो जहर उनके शरीर के भीतर चला गया था उसे निकालता है और ऐसा करने के कुछ समय बाद Grand Master फाइनली होश में आ जाते हैं टैंग शैंग अपने टीचर को रेस करने का बोलता है लेकिन अब टीचर सबसे पहले वापिस स्कूल लोटना चाते थे वो अब टैंग शैंग से उसकी स्परिट रिंग की पार दिखाने को कहते हैं जिस पर अब टैंग शैंग meditate करके उनकी पार को निकालता है और वो पार 50 मीटर दूर के पेड़ में जाकर लगती है और उस पेड़ को अपने में जकड़ कर उसे मारने के लिए ready हो जाती है ग्रैंड मास्टर समझ चाते हैं कि ये पार बहुत जादा खतरनाक है और बहुत शक्तिशाली है इस पार से हम 50 मीटर दूर खड़े आदमी को असानी से पेरलाइस भी कर सकते हैं अब दोनों ही बहुत खुश होते हैं और दोनों अब स्कूल में वापस जाते हैं जहां टैंग चंक बिमार ग्रांड मास्टर को बेट पर लेट आता है और ग्रांड मास्टर उसको शेल्फ में से एक बुक निकालने को कहते हैं हो कहते है कि मैंने इस बुक के अंदर अपनी कई सारी रिसơर्च लिखी है और इनसे तुम्हें बहुत हेल्प होगी वो फिर उसे शहर के spirit hall म जाने को कहते हैं क्योंकि वहाँ जाकर वो खुद के लिए अपने टैलेंट के बिसस पर एक मंतली स्टाइपंड बुग कर सकता था और ऐसा करने के बाद उसे यहां वरकिंग स्टुडेंट के रूप में काम नहीं करना पड़ेगा वो अपने ग्रांट मास्टर की बात मान जाता है और अब उनके कहने अनुसार वहाँ जाने लगता है वहीं दूसरी तरफ हम होस्टल सेवन के बच्चों और अमीरों के बच्चों को एक ग्राउंड में देखते हैं जो एक दूसरे से लड़ रहे थे असल में उनमें लड़ाई हो गई थी और उनके बीच ये डिसाइड होता है कि वो एक एक करके अपने ग्राउंड से एक मेंबर भीजेंगे और जो ग्रूप हारेगा वो कमजोर साबित होगा और उसे दूसरे ग्रूप को बॉस बोलना होगा हॉस्टल सेवन की लीडर जीवू बनी थी और जीवू अपने ग्रूप से एक लड़के को लड़ने के लिए बेचती है इस लड़के की स्पिरिट सोल लाइन की थी और वो अब अमीरों के ग्रूप से जो बच्चा आया था उससे लड़ने लगता है उनकी लड़ाई बहुत आइकानिक लेवल की चलती है जिस वज़े से हॉस्टल सेवन का ग्रूप हारने लगता है और जीवू को बहुत बुरा लगता है अमीरों के बच्चे जीवू को खरगोश कहकर बीचे डाने लगते हैं और तबी बहाँ टैंक शैंगा पहुँचता है टैंक शैंग को देखकर जीवू बहुत खुश हो जाती है और वो उसको अमीरों की सारी कर्टूते बता देती है अब tank shank सब समझ जाता है और वो चुपके से कुछ pebbles इस way में फेकता है कि अमीर बच्चा लड़ खड़ा जाता है और hostel 7 के बच्चे को मौका मिल जाता है और वो तुरंत अमीर बच्चे पर attack करके उसे हरा देता है अब अमीर बच्चो के गुरुप को गुस्सा आ जाता है औ अमीर बच्चा अब गुस्से में अपनी फुल स्ट्रेंट में आता है और अब टैंग शैंग भी अपनी स्पिरिट रिंक का यूज करता है और उसे अपनी पावर्स में जकड लेता है और उसे कहता है कि अब तुम अगर हार नहीं मानोगे तो तुम पैरलाइज हो जाओगे अब वो अमीर बच्चा मरता क्या ना करता। इसलिए वो हार मानकर हॉस्टल सेवन को अपने बॉस के रूप में एकसेप्ट कर लेता है। और जीवू बहुत खुश हो जाती है। और फिर उन सब को अपनी सोल पावर के बारे में बताती है। उसकी सोल पावर रैंक 12 की थी और सब ये सुनकर बहुत चौक जाते हैं। अब टैंक शान ग्रैंड मास्टर के कहे अनुसार स्पिरिट हॉल अकैडमी में जाने लगता है। और वहाँ पहुचकर उसे अपने गाउं वाले स्पिरिट मास्टर दिखते हैं। और यही इस जगह पर ये एपिसोट खतम हो जाता है।